हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि किस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल एडसेंस पिन को वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, तब आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार से आप अपने गूगल एडसेंस पिन को वेरीफाई कर सकते हैं। तो आज देखिए मेरे पास गूगल एडसेंस पिन मुझे मिल गया, तो मैं आपको आपको लाइव प्रूफ वेरिफिकेशन करके दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप गूगल एडसेंस पिन को वेरीफाई कर सकते हैं। तो किस प्रकार से करना है मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा एंड तक देखिए, तब आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार से आप गूगल एडसेंस पिन को वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले अपने गूगल को ओपन कर लेना है अपने मोबाइल फ़ोन में। तो मैं गूगल को ओपन कर लिया। गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे उस ईमेल आईडी से गूगल को ओपन करना है जो जिस ईमेल आईडी से आपका चैनल है, यूट्यूब चैनल है। तो यहाँ पे ओपन करने के बाद सर्च करना है गूगल एडसेंस। तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। देखिए इस प्रकार से गूगल एडसेंस इतना लिखने के बाद आपको सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आने के बाद फर्स्ट वाले वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए एक नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो मैं वेट कर लेता हूँ क्योंकि मेरे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम है, इस वजह से थोड़ा स्लो चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए अगला इंटरफेस खुलकर आने वाला है। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से इंटरफेस आ गया। तो आने के बाद आपको यहाँ पे देखिए गेट स्टार्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही गेट स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा तो अगर आपका अकाउंट बनाया हुआ है तो यहाँ पे आपका डायरेक्ट लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं अपने ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे देखिए मेरा गूगल एडसेंस खुलकर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा प्रोसेसिंग हो रहा है। यहाँ पे देखिए मेरा गूगल एडसेंस अकाउंट ओपन हो गया। तो ओपन होने के बाद इधर देखिए इधर साइड में थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद वेरिफिकेशन चेक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही वेरिफिकेशन चेक पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए एक नया इंटरफेस खुल कर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से यहाँ देखिए मेरा आइडेंटिटी वेरीफाई है। उसके बाद एड्रेस वेरिफिकेशन करना है। तो यहाँ पे मैं पिन डालूंगा और नहीं तो यहाँ पे देखिए एक्शन बटन का ऑप्शन भी दिख रहा है, तो आप वहाँ से भी आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसमें अपने जो भी मेरे गूगल एडसेंस पिन मेरे डाक से घर पे आया है, मैं उस पिन को यहाँ पे डालकर वेरीफाई कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं डाल लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं इस प्रकार से डाल लिया। डालने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो यहाँ पे देखिए मैं सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए तुरंत जस्ट मेरा एड्रेस वेरिफिकेशन हो गया। तो इस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल एडसेंस पिन को वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा वेरीफाई हो गया। तो इस प्रकार से उसके बाद यहाँ पे देखिए मैं आपको यहाँ पे देखिए रेफरेंस करके भी दिखाता हूँ। उसके बाद ये हट जाएगा, जो कि ऊपर में एक्शन बटन का ऑप्शन दिख रहा था वो यहाँ से हट जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरा ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए ऊपर से एक्शन बटन का ऑप्शन हट गया। तो इस प्रकार से मेरा देखिए आइडेंटिटी वेरिफिकेशन और एड्रेस वेरिफिकेशन दोनों कंप्लीट हो गया। तो जब भी आपका आईडी वेरिफिकेशन रहेगा उसके बाद ही एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए आपका गूगल एडसेंस पिन आपको भेजा जाएगा आपका एड्रेस पे। तो उसके बाद मैं आपको यहाँ से देखिए मैं आपको बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद ऊपर में देखिए थ्री डॉट का थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, तो इस पर फिर से क्लिक करते हैं। उसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए पेमेंट इन्फो पे क्लिक करना है। जैसे ही पेमेंट इन्फो पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो आने के बाद यहाँ पे देखिए थोड़ा प्रोसेसिंग हो रहा है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो आने के बाद यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आएगा। तो अगर यहाँ पे नहीं आ रहा है तो थोड़े दिन वेट कर लेना है, क्योंकि ये आपके हाथ में नहीं है। जब आपका पिन वेरीफाई हो गया तो उसके बाद कुछ दिन के बाद यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए ही भी आपका ऑप्शन आ जाएगा। तो जब आएगा तो किस प्रकार से अकाउंट को अकाउंट ऐड करना है मैं आप उस पर वीडियो बना दूंगा। उसके बाद आप वीडियो को देख सकते हैं। तो किस प्रकार से करना है मैं बना दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।